दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर हुए हमले को लेकर दिल्ली की सियासत गर्मा गई है। आम आदमी पार्टी का सीधा आरोप है कि उसके साढ़े तीन साल के कार्यकाल में चार बार मुख्यमंत्री केजरीवाल पर हमला हुआ है और उसका सीधा आरोप है कि बीजेपी इसकी साजिश रच रही है, यानी कि बीजेपी ये हमले करवा रही है। वहीं बीजेपी इन आरोपों को नकार रही है। लेकिन इस हमले को लेकर, इस तरह के हमलों को लेकर दिल्ली की जनता की क्या राय है, आज हम यही जानने की कोशिश करेंगे। आपको क्या लगता है कि मुख्यमंत्री पर अगर ये जो हमले हो रहे हैं, क्या इसके पीछे कोई साजिश है या पुलिस की नाकामी है, क्या लगता है आपको?
नहीं मैम, मुझे कुछ ऐसा नहीं लगता है। ये पब्लिक स्टंट हो, हो सकता है। और पुलिस जो है, जो केंद्र के अधीन आती है, वही है कि केजरीवाल ये सोच रहे हैं कि ये मेरे अंडर आ जाए, बस यही रीज़न हो सकता है अपना स्टंट दिखाने के लिए।
इसके बारे में तो मैं कुछ कह नहीं सकती हूँ, बट हो सकता है कोई पॉलिटिकल हो, क्योंकि देखिए अभी जो चलने वाला है वो एक दूसरे पे ये लोग बंदूक ताने खड़े हैं, तो वो कह नहीं सकते कि पॉलिटिकल है या फिर साजिश है।
मगर वैसे गलत बात है, जो भी हुआ गलत है, किसी के ऊपर भी हमला करना गलत बात है।
एक्चुअल में जो कारण है वो ये चीज़ है कि केजरीवाल हमेशा हर चीज़ को जो है बढ़ाने मतलब बढ़ा चढ़ा के करने की बात जो है वो करता है। हर बार जो है कोई भी चीज़ अगर छोटी से छोटी चीज़ होगी तो उस चीज़ को बढ़ा चढ़ा के कहना जो है, मेरा मानना ये चीज़ है।
मे बी जो लोगों की एक्सपेक्टेशंस है, लोग गुस्से में हैं, इस वजह से वो इस सब घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं।
ये पॉलिटिकल पॉलिटिकल स्टंट है, ये जान के केजरीवाल को बदनाम किया जा रहा है क्योंकि इलेक्शन नज़दीक आ रहे हैं, इसके लिए ये पॉलिटिकल फंडा खेला जा रहा है।
ये पॉलिटिकल स्टंट आपको किसका लगता है?
किसी भी पार्टी का हो सकता है, कोई पार्टी का नाम नहीं लिया जा सकता, बट किसी भी पार्टी का हो सकता है।
जो क्लाइंट है या जो विक्टिम है उसके अकॉर्डिंग है, मे बी उसकी पर्सनल हरासमेंट भी हो सकती है, पॉलिटिकल भी हो सकता है। इस चीज़ को हम नहीं कह सकते कि क्या है क्या नहीं है, ये डिपेंड करता है उस क्लाइंट के ऊपर। उसको अभी इन्वेस्टिगेट किया जाएगा तो पुलिस अपने आप पता लगा लेगी।
क्या हमला हुआ है, कब हुआ है?
दो दिन पहले ही हमला हुआ है जी, मिर्ची से।
वो वो तो <laughs> वो तो जो मनोज तिवारी जी के साथ उनकी सिग्नेचर ब्रिज पे लड़ाई हुई थी ना, उसी का कोई चक्कर है।
तो जैसे कि आपने सुना, जनता की राय क्या है कि मुख्यमंत्री केजरीवाल पर जो हमले हुए हैं, जनता की मिली जुली राय यहाँ पर हमको सुनने को मिली। लेकिन एक बात हम ज़रूर कहना चाहेंगे कि मुख्यमंत्री के ऊपर किसी भी, वो चाहे राज्य के मुख्यमंत्री हों, इस तरह के हमले बिल्कुल नहीं होने चाहिए, उन पर राजनीति तो कतई नहीं होनी चाहिए। और कुल मिलाकर अगर सुरक्षा में किसी तरह की सेंध है, किसी तरह की कमी पाई जाती है, तो उसको दूर करने की कोशिशें की जानी चाहिए। कैमरा पर्सन विवेक के साथ आरती पांडे, navodaya times.